दोस्तों आईपीयू के अंडर तीन कॉलेजें आती हैं। तीन कॉलेज की काउंसलिंग आईपीयू द्वारा करवाई जाती है। वैसे तो इसके अंडर फाइव कॉलेजेज हैं, लेकिन तीन कॉलेज की काउंसलिंग आईपीयू करवाता है। सबसे पहले एसीएमएस, बाबा साहिब और एनडीएमसी। इसके अलावा जो वीएमएमसी और आरएमएल हैं, इनकी काउंसलिंग एमसीसी द्वारा करवाई जाती है, ऑल इंडिया कोटा के लिए भी और इंस्टीट्यूशनल कोटा के लिए भी। लेकिन जो तीन कॉलेज हैं, बाबा साहिब, एनडीएमसी और एसीएमएस, इनकी जो काउंसलिंग आईपीयू करवाता है उसका फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आ चुका है और फर्स्ट राउंड की जो कट ऑफ गई है बाकी स्टेट से बहुत ही ज़्यादा गई है। इसमें हम बाबा साहिब की बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए 646 और एनडीएमसी की बात करें तो 645 कट ऑफ रही है जनरल कैटेगरी के लिए। इन कॉलेजों की जो काफ़ी ज़्यादा है, अभी तक किसी भी स्टेट में इतनी कट ऑफ नहीं गई है। दिल्ली में स्थित होने के कारण स्टूडेंट इनको काफ़ी ज़्यादा लाइक करते हैं। जो आउटसाइड कैंडिडेट हैं, जिन्होंने दिल्ली से इलेवन ट्वेल्थ कर रखा है, वो भी स्टूडेंट इन कॉलेजों में एडमिशन लेना अपना सौभाग्य समझते हैं। तो हम यहाँ पर category wise cutoff देखते हैं इन तीनों कॉलेज की क्या रही है। तो सबसे पहले हम एनडीएमसी की बात करें तो एनडीएमसी में डिफेंस का कोटा होता है, इसमें 78 सीट्स आर्मी कोटा की होती हैं। इसके अलावा जो दिल्ली ओबीसी कोटा है उनकी भी सीटें हैं, दिल्ली एससी की भी सीटें हैं, इसमें आउटसाइड दिल्ली एससी की सीटें हैं। इसमें सॉरी, इसमें जो दिल्ली ओबीसी का कोटा होता है वो नहीं होता है इसमें। इसके बाद में हम आर्मी ऑल इंडिया कोटा की बात करें तो इसकी cut off 601, Delhi general PWD की 234, दिल्ली एससी की 522, दिल्ली एसटी डिफेंस की 589 और दिल्ली आउटसाइड एससी कैंडिडेट की 529 कट ऑफ रही है एसीएमएस में। इसके बाद बीएसए की बात करें तो Delhi OBC defence 246, Delhi OBC 619, Delhi OBC PWD 113, Delhi EWS 630, Delhi general defence 550 और दिल्ली जनरल 646 जो काफ़ी ज़्यादा हाई है जनरल की। दिल्ली जनरल पीडब्ल्यूडी की 283 कट ऑफ रही है इसमें। इसके बाद में दिल्ली जनरल पीडब्ल्यूडी की 283 बता दिया है मैंने। दिल्ली एससी डिफेंस की 467 कट ऑफ रही है, दिल्ली एससी की 547 कट ऑफ रही है, दिल्ली एसटी डिफेंस की 113 और दिल्ली एसटी डिफेंस की इसमें है 430 कट ऑफ रही है। इसमें दोनों अलग-अलग कैटेगरी हैं, यानी कि जो इसमें कैटेगरी होती है 1 से लेके 4 तक वो अलग-अलग कैटेगरी की ये दोनों कट ऑफ हैं। इसमें एनडीएमसी की बात करें तो दिल्ली ओबीसी डिफेंस की 303, दिल्ली ओबीसी की 614, दिल्ली ईडब्ल्यूएस की 626, दिल्ली डिफेंस जनरल की 568, दिल्ली जनरल की 645। इसके बाद में दिल्ली जनरल पीडब्ल्यूडी की 535 और दिल्ली एससी की 542 और दिल्ली एसटी डिफेंस की 414 कट ऑफ रही है एनडीएमसी की।
तो इस प्रकार से ये फर्स्ट राउंड की कट ऑफ रही है आईपीयू की। बाकी स्टेट्स की भी कट ऑफ मैं बता चुका हूँ। जिस जिस स्टेट की फर्स्ट राउंड की कट ऑफ आ गई है उसका वीडियो मैं मेरे दूसरे चैनल chopra neet information पे बना चुका हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं। अब हम बात करें कि जिन कैंडिडेट्स को आईपीयू के फर्स्ट राउंड में सीट मिल गई है उनको अभी आगे क्या करना है। तो उनको जिन कैंडिडेट को सीट अलॉट हो गई है उनको फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ पे करके अलॉटेड लेटर डाउनलोड करना होगा वेबसाइट से, और वहाँ पर एक विलिंगनेस सर्टिफिकेट भी देना होगा। यहाँ पर अगर आप काउंसलिंग से बाहर जाना चाहते हैं, आगे फर्दर काउंसलिंग नहीं करवाना चाहते, तो काउंसलिंग विड्रॉल का ऑप्शन भी है, वहाँ से आप काउंसलिंग विड्रॉल कर सकते हैं। इसके बाद में आप फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ डिपॉजिट करके ये सेवनटीन्थ नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी तक आप कॉलेज में रिपोर्ट करके एडमिशन ले सकते हैं। तो ये जानकारी थी आईपीयू के बारे में। बाकी स्टेट के बारे में जैसे भी जानकारी मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।